हाँ जी दोस्तों, अगर आप भी IPO, FPO, share trading, commodity में ट्रेडिंग या फिर म्यूचुअल फंड या ऐसे ही बहुत सारे कॉन्सेप्ट में आप ट्रेडिंग वगैरह करना चाहते हो, IPO लगाना खरीदना चाहते हो, तो आपके लिए demat account बहुत ही ज़रूरी हो जाता है। और आपको घर बैठे अगर फ्री में demat account मिल जाए तो फिर बात ही क्या है। सबसे पहले दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको demat account सिर्फ पाँच मिनट में कैसे खोलना है और वो भी फ्री, और उसके साथ आपको गिफ्ट वगैरह भी मिलेंगे। अगर आप मेरे दिए हुए रेफरल कोड से demat account angel one के ऊपर ओपन करते हो तो आपको कुछ इस तरह के गिफ्ट वगैरह में देखने को मिलेंगे। सबसे पहले आपको मिल जाएगा एक ढाई सौ रुपये का वाउचर और दूसरा मिलेगा आपको एक पाँच सौ रुपये का गिफ्ट वाउचर, जैसे अमेज़ोन, फ्लिपकार्ट के ऊपर आप यूज़ कर सकते हो इस वाउचर का जब आप पहला ट्रेडिंग करेंगे इस demat account के ऊपर। नेक्स्ट दोस्तों, आपको पाँच सौ रुपये का मिल जाता है कैशबैक जब आप पहले तीस दिनों तक demat account में ट्रेडिंग वगैरह करेंगे या फिर मार्जिन ट्रेड फैसिलिटी जिसको हम एमटीएफ कहते हैं उसका यूज़ करेंगे तो आपको फ्री में ये तीस दिनों तक आप इस सुविधा का आनंद ले सकते हैं। ये तो होगी दोस्तों, अब मेरे रेफरल के द्वारा आप Angel One में demat account खोल सकते हो। अब ये अकाउंट खोलना कैसे है, इसके लिए क्या-क्या रिक्वायरमेंट रहती है, चलिए बात करते हैं आज की इस वीडियो में। सबसे पहले आपको Angel One की वेबसाइट ओपन कर लेनी है। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस वेबसाइट का लिंक दे दूंगा और साथ ही अपने रेफरल कोड का लिंक भी दे दूंगा ताकि आप डायरेक्ट रेफरल कोड के लिंक के ऊपर जाके सीधा ही इस वेबसाइट को ओपन करके खाता खोल पाएँ। जैसे ही ये लिंक ओपन होगा आपको सबसे पहले ऊपर अपना राइट साइड में अपना नाम, मोबाइल नंबर, सिटी का नाम और आपके मोबाइल पे जो ओटीपी आएगा उसको भर देना है। नीचे रेफरल कोड भरा जाएगा अपने आप जब आप मेरे कोड के लिंक के थ्रू जाएंगे इस वेबसाइट के ऊपर। दोस्तों लेफ्ट साइड में पढ़ेंगे तो आपको लिखा हुआ है कि ज़ीरो इक्विटी ट्रेडिंग, इसमें आपको लाइफ टाइम के लिए ज़ीरो डिलीवरी में अगर आप इक्विटी में ट्रेडिंग करते हैं तो लाइफ टाइम फ्री मिलती है। अगर आप इसके अलावा इंट्राडे में ट्रेडिंग, एफ एंड ओ में या करेंसी कमोडिटी में ट्रेडिंग करते हैं तो बीस रुपये पर ऑर्डर कितनी भी अमाउंट तक आप ट्रेडिंग कर सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों, इसके बाद अगर आप ओपन एंड demat account के ओपन क्लिक करोगे तो आपके सामने इस वेबसाइट की कुछ डिटेल पेज ओपन हो जाएंगे। मैंने पहले आपको बता दिया था उस विंडो के ऊपर कि आपका नाम एंड मोबाइल नंबर भरने के बाद आपको सिटी सेलेक्ट कर लेना है। ओटीपी आ जाएगा, ओटीपी को यहाँ पे फिल आउट कर देना है। ओटीपी फिल आउट करने के बाद आपको नीचे रेफरल कोड लिंक अपना आप भरा जाएगा। open demat account के ऊपर क्लिक कर देना है। open demat account के ऊपर जब आप क्लिक कर सकते हैं तो आपके सामने कुछ welcome, आपका नाम लिखा आ जाएगा और आपका एक नंबर स्टेप कंप्लीट हो गया। दो नंबर स्टेप के ऊपर है, यहाँ पे आपको अपनी date of birth, PAN card का नंबर, ईमेल आईडी भर देना है। जैसे ही तीनों चीज़ों को आप भर देते हो आपके सामने नीचे दो ऑप्शन और खुल जाते हैं आपके बैंक खाते के एंड आईएफएससी कोड के।
आपका बैंक खाता अगर आपको पता है तो लिख दीजिए। दूसरा, अगर आपको बैंक का आईएफएससी कोड पता है तो वो भी लिख दीजिए। अगर आपको आईएफएससी कोड का नहीं पता तो आपके इसके साथ ही दिया गया है सर्च बटन का ऑप्शन। सर्च में ऑप्शन में जाके आप अपने बैंक का नाम लिख के, ब्रांच का नाम लिख के इसको अपने आईएफएससी कोड को सर्च कर सकते हो। सर्च करने के बाद आपको अपनी ब्रांच का आईएफएससी कोड मिल जाएगा और नीचे प्रोसीड पे क्लिक कर देंगे। प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद हमें instant account opening with digital locker. अगर आपका आधार कार्ड और आपके मोबाइल नंबर से जुड़ा है और आप डिजी लॉकर के ऊपर आपका अकाउंट है तो उसके बाद आपके लिए बहुत ही आसान है ये खाता ओपन करना। डिजी लॉकर के ऊपर आपको बहुत ही आसानी से एक मोबाइल नंबर के ओटीपी से आप अपना अकाउंट ओपन करके आधार को लिंक कर सकते हो। नेक्स्ट दोस्तों, शेयर your KYC detail के ऊपर क्लिक करेंगे। शेयर your KYC detail के ऊपर जैसे ही आप क्लिक कर देंगे, आपके सामने अपना डिजी लॉकर का एक पेज खुल जाएगा। डिजी लॉकर के ऊपर आपको अपना आधार कार्ड के अंक यहाँ पे ऐड करने हैं और नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करने के बाद आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर के ऊपर एक ओटीपी आएगा। ओटीपी भरने के बाद कन्फर्म कर देंगे। कन्फर्म करने के बाद शेयर your KYC detail को ओके कर देंगे और उसके बाद आपके सामने पेज ओपन हो जाएगा, एंटर your personal details. यहाँ पे आपको फिल करना है कि आपकी किस इनकम रेंज में आते हैं और आपका बिजनेस क्या है। बिजनेस से क्या नीचे आपने लिख देना है अपने फादर का फर्स्ट नाम एंड नेक्स्ट कॉलम में फादर का लास्ट नेम। ना नेक्स्ट दोस्तों आप कर देंगे यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक और कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह के विंडो ओपन होगी जिसमें आपको अपने पैन कार्ड, आपके सिग्नेचर, एक वाइट पेपर के ऊपर सिग्नेचर अपलोड कर देने हैं। सिग्नेचर करने के बाद वाइट पेपर के ऊपर फ़ोटो खींच लीजिए, पैन कार्ड के फ़ोटो खींच लीजिए। अगर आपके बैंक अकाउंट की स्टेटमेंट जहाँ पासबुक की जहाँ फिर कैंसल्ड चेक की फ़ोटो है तो वो अपलोड कर दीजिए, अदरवाइज़ ये थर्ड चीज़ ऑप्शनल है। पैन कार्ड एंड अपने सिग्नेचर की फ़ोटो अपलोड करने के बाद उसका आप प्रीव्यू भी देख सकते हो। नेक्स्ट दोस्तों तीसरी चीज़ को ऑप्शनल छोड़ दे सकते हैं, इसको आप बाद में भी अपलोड कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। आप प्रोसीड पे क्लिक कर देंगे। प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद ये डायरेक्ट रीडायरेक्ट हो जाएगी ई साइन के ऊपर। एनएसडीएल की तरफ से ई साइन की जो फैसिलिटी दी गई है उसके ऊपर आ जाएगी। यहाँ पे आपको अपना टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करने के बाद अपने आधार कार्ड का नंबर एंटर करना है और सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। फिर आपके मोबाइल पे एक रजिस्टर्ड नंबर पे ओटीपी आएगा। ओटीपी को भरने के बाद वेरीफाई ओटीपी कर देंगे और आपका ई साइन कंप्लीट होने के साथ ही आपके अकाउंट ओपनिंग के छः स्टेप कंप्लीट हो जाते हैं। लास्ट स्टेप में दोस्तों आपको क्या करना है कि एक सेल्फ वेरिफिकेशन करने के लिए एक सेल्फी अपलोड करनी है। अगर आप मोबाइल एप्लीकेशन के थ्रू खाता खोलते हो तो, अगर आप डेस्कटॉप के माध्यम से या अपने लैपटॉप के माध्यम से खाता खोलते हो तो आपको एक 10 सेकंड की एक वीडियो रिकॉर्ड करनी है। जब आप स्टार्ट कैमरा के ऊपर, स्टार्ट रिकॉर्डिंग के ऊपर क्लिक कर देंगे, अपने आप ही 10 सेकंड की ये वीडियो रिकॉर्ड होने के बाद आपके फेस की, आपको अपना नाम बोलते हुए वीडियो रिकॉर्ड करने के साथ ही ये अपने आप ही सबमिट हो जाएगी ऑनलाइन। बस ये थी प्रक्रिया आपका demat account ओपन करने की। Demat account open हो जाएगा और मोस्टली जैसे कि देखा गया है कि 4-5 घंटे में आपको एक ईमेल आ जाती है कि आपका जो demat account है सक्सेसफुली वेरीफाइड हो चुका है और आपको एक 7 डिजिट की एक demat account की लॉगिन आईडी आपको मिल जाती है। जैसे ही लॉगिन आईडी मिलेगी, लॉगिन आईडी से आप अपनी ई मोबाइल एप्लीकेशन के ऊपर जाके मिली हुई आईडी भरेंगे और फॉरगेट पासवर्ड के ऊपर क्लिक करेंगे और आप अपना पासवर्ड बना सकते हैं। अगर इसी प्रक्रिया में कहीं आपको कुछ डाटा फिल करने में या किसी स्टेप में कोई मुश्किल आती है तो आप हमारी इस वीडियो के नीचे दिए गए कमेंट सेक्शन में अपना कमेंट करके आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं। और ये वीडियो आपको कैसी लगी, आपके लिए कितनी फ़ायदेमंद साबित हुई, उसका भी आप अपना कमेंट करके अपने विचार ज़रूर लिखिए। Thank you for watching this video.